हे गाइस यहाँ पे हमारे पास एक नया स्मार्टफोन आ चुका है Poco C55 and आज इसके हम Unboxing करते हैं, आपको देते हैं हम अपने फर्स्ट इंप्रेशंस, ये कैसा डिवाइस निकल कर आता है। तो यहाँ पे पोको के जैसे कि पहले आते हैं boxes yellow and black colour के, वैसे ही कुछ हमें देखने को मिल रहा है C55 and इसके पीछे कुछ स्पेक्स लिखी हुई है इंपॉर्टेंट वाली, वो चलो मैं आपको आगे बता ही दूंगा। पहले इस बॉक्स को खोल लेते हैं एंड लेट्स सी हमारा डिवाइस यहाँ पे कैसा लगता है। बट एक चीज़ पहले की तरह मैं इसको पहले से अनबॉक्स कर चुका हूँ, बट आपके लिए दोबारा से कर रहा हूँ। ये रहा हमारा स्मार्टफोन एंड इसके साथ निकलता है ये एक पैम्फलेट जिसके अंदर कुछ चीज़ें रखी हैं, जैसे कि हमारा सिम इजेक्टर टूल इसके ऊपर लगा हुआ है। एंड अगर इसको मैं खोल लेता हूँ तो हमारे डॉक्यूमेंटेशन इसके अंदर से निकलते हैं। साथ ही में यहाँ पे बॉक्स के अंदर जाएंगे तो हमें चार्जर देखने को मिल जाएगा विच इज़ ऑफ टेन वॉट, और यहाँ पर हमें यूएसबी टाइप सी वाली केबल नहीं देखने को मिलती। इस बार हमें जो केबल देखने को मिली है वो है यूएसबी माइक्रो वाली केबल। जी हाँ, ये क्यों आई थोड़ा सा मैं डिसअपॉइंट हुआ। छोटा सा फीडबैक है यहाँ पे हर एक ब्रांड के लिए। अगर अभी आप बजट फ़ोन में निकाल रहे हो तो मुझे लगता है टाइप सी अभी आनी चाहिए, माइक्रो यूएसबी को अभी भूल जाना चाहिए। बाकी हमें बॉक्स के अंदर अभी कुछ देखने को नहीं मिलता है, इसको साइड पर रख देते हैं। तो ये रहा हमारा डिवाइस, इसको हम यहाँ पे खोल लेते हैं। लेट्स चेक. वाओ, डिज़ाइन के मामले में ना मैं कहूँगा पोको बहुत सही काम कर रहा है एंड नो डाउट ये फ़ोन भी कुछ वैसा ही है, ये आप देख सकते हो। गाइज ये पोको फ़ोन जो है ना ये आ रहा है कुछ अलग ही डिज़ाइन के साथ। अगर मैं बात करूँ ये पॉलीकार्बोनेट ज़रूर है, बट ये आपको लेदर स्टिच डिज़ाइन दे रहे हैं। एंड ये मैं सही बताऊँ ये बजट के अंदर आना is a very good thing. देखो प्राइसिंग मेरे को अभी नहीं पता है इस फ़ोन की कितने होने वाली है, बट मैं बता रहा हूँ ये काफ़ी ज़्यादा बजट वाला फ़ोन है, काफ़ी अग्रेसिव प्राइस पे आना चाहिए। एंड ये जो पीछे लेदर फिनिश की आपको प्रीमियमनेस देखने को मिल जाती है ना, ये इतने कम प्राइस पे अभी तक मैंने नहीं देखी है। ये ओवरऑल मेरे को फिनिश बहुत पसंद है, बहुत मैंने कुछ लिमिटेड डिवाइसेस में मैंने देखी है ये वाली फिनिश, और मेरे को लगता है ये और भी स्मार्टफोन्स में आनी चाहिए। अगर पॉलीकार्बोनेट आ रही है तो मुझे काफ़ी सही लगती है। सो ओवरऑल इसकी मैं फिनिश की दाद दूंगा, पोको ने काफ़ी अच्छा काम किया है। प्लस डिज़ाइन में अगर मैं बात करूँ, पीछे दो कैमरास देखने को मिल रहे हैं, पोको की यहाँ पे ब्रांडिंग है, एक हमें फिंगरप्रिंट स्कैनर बैक साइड पे देखने को मिल रहा है, three point five M M jack देखने को मिल जाता है, यहाँ पे हमें कीज़ मिल जाती है, सिम डालने के लिए ये एरिया मिल जाता है हमें, एंड एक माइक है, माइक्रो यूएसबी है और एक मोनो स्पीकर हमें देखने को मिल जाता है। कुछ ऐसा है यहाँ पे हमारा डिज़ाइन। एंड इस फ़ोन को मैंने जैसे कि कहा आपको कि मैं अनलॉक कर चुका हूँ एंड कुछ ऐसी आपको डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। मुझे लगता है यहाँ पे ब्राइटनेस कम होगी, ये देखिए। तो अगर आप देख रहे हो तो यहाँ पे हमें वाटर ड्रॉप वाली नॉच वाली यहाँ पे मिल जाती है डिस्प्ले। साइड बेजल्स ओके, ऊपर के बेजल भी ठीक है, नीचे की चिन थोड़ी सी हमें मोटी देखने को मिल जाती है। ये भी 6.7 इंचेस की यहाँ पे अप्रॉक्स डिस्प्ले हमें देखने को मिल जाती है, again a big display. And ये I P S L C D की डिस्प्ले है एंड एच डी प्लस रेजोल्यूशन के साथ आती है। मैंने जितना अभी तक फ़ोन को यूज़ किया है कोई पिक्सलेशन नहीं देखने को मिली है एंड यहाँ पे कलर्स भी काफ़ी ठीक प्रोड्यूस हो जाते हैं। एंड हाँ, ये 60 हर्ट्ज की डिस्प्ले है, तो आई एम एक्सपेक्टिंग कि यहाँ पे प्राइस काफ़ी एग्रेसिव रहेगा। बाकी इसमें आई पी फिफ्टी टू की प्रोटेक्शन दे दी है, तो हाँ स्प्लैश प्रूफ आपका फ़ोन यहाँ पे बन जाता है। अगर मैं बात करूँ परफॉर्मेंस के लिए तो इसके अंदर मीडियाटेक हीलियो जी एटी फाइव दिया है, ट्राइड एंड टेस्टेड यहाँ पे प्रोसेसर आपको देखने को मिल रहा है, तो इसमें आप कैजुअल गेमिंग भी कर सकते हैं, पबजी वबजी भी खेल सकते हो थोड़ी बहुत, एंड इवन की इसमें जो जनरल टास्क है वो तो काफ़ी अच्छे हो जाते हैं। बजट के अंदर बात करूँ तो ये वाला चिपसेट काफ़ी ज़्यादा पावरफुल हो जाता है एंड अगर ये सही प्राइस पे आ जाए तो मैं कहता हूँ काफ़ी दमदार यहाँ पे प्रोसेसर निकल कर आता है। आपके कोई भी काम है, कोई भी इशूज, कोई मतलब सब कुछ यहाँ पे कोई इशू नहीं आता, एकदम मक्खन से ये फ़ोन आपका चला देता है। गाइस इसमें MIUI वर्जन देखने को मिल रहा है वो है 13.0.1, ये ग्लोबल वर्जन है, बट यहाँ पे एंड्रॉइड वर्जन जो है वो 12 हमें दिया गया है। एंड्रॉइड 13 के साथ आता तो मज़ा आ जाता, बट यहाँ पे हमें MIUI 13 तो मिल रहा है बट एंड्रॉइड 12 है। बाकी हम बात करें रैम की तो four G B and six G B में आपको ऑप्शन मिल जाएगा एंड फोर जी बी के साथ सिक्सटी फोर जी बी की स्टोरेज है एंड यहाँ पे सिक्स जी बी के साथ one twenty eight G B की स्टोरेज मिल जाएगी and dedicated SD card slot का यहाँ पे ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। बाकी इसमें गाइस आपको पाँच हज़ार एम एच की बड़ी बैटरी मिल जाती है, तो आपको बैकअप भी काफ़ी अच्छा मिल जाएगा। प्लस चार्जिंग के लिए टेन वॉट का चार्जर इन बॉक्स मिलता है, तो हाँ नॉर्मल स्टैंडर्ड चार्जिंग आपको मिल रही है। पर जैसे कि मैंने शुरू में बोला एक चीज़ से खफा हूँ कि माइक्रो यूएसबी क्यों है, टाइप सी होनी चाहिए थी। बात करें अगर कैमरास की तो टू कैमरास बताए गए हैं, एक तो क्यू वी जी है उसको तो हम छोड़ देते हैं, मेन फिफ्टी मेगापिक्सल्स का कैमरा है एंड साथ में फाइव मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है। मेगापिक्सल काफ़ी कम है बट चलो देखते हैं फोटोज कैसी आती है। सो गाइज ये थे मेरे first impression about the Poco C55। Phone काफ़ी सही लग रहा है मेरे को। सबसे मेन चीज़ जो लग रही है वो इसका लेदर डिज़ाइन लग रहा है, प्लस यहाँ पे three point five M M jack मिल जाता है, अच्छी बात है। एंड ओवरऑल मुझे ठीक फ़ोन लगा, अगर इसकी प्राइसिंग अच्छी आ जाती है तो काफ़ी सही है। ब्लॉटवेयर वगैरह हल्का फुल्का मिल रहा है, जैसे नेटफ्लिक्स की ऐप है, स्नैपचैट है, जिल्ली भी मिल गई है, मतलब काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो कि अनइंस्टॉल करनी पड़ेगी आपको, मौज वगैरह देखने को मिल रहा है। बट चलो अनइंस्टॉल करने के बाद मुझे लगता है एड्स वगैरह ज़्यादा नहीं आएंगी, MIUI में काफ़ी कम हो गई है, that's a very good thing. बाकी आप मुझे कमेंट्स में अपनी राय बता सकते हो, मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Keep smiling always take care guys, love you, bye bye.